नमश्कार दोस्तो तो एक बार फिर से आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत हादिक स्वागत है तो दोस्तो आज मैं आप लोगों को सिर्फ पानी में हरा प्याज उगा कर दिखाऊंगी इस तरीके के प्याज को उगाने में बल्ब नहीं बनते हैं सिर्फ उपर हरी पत्या निकलती है तो देखे इसमें कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है साथ में इसमें रूट्स भी काफी अच्छी निकल आई है तो चलिए देखते हैं कि कैसे लगाना है तो दोस्तों किसी भी सबजी को या किसी भी पौधे को जब हम सिर्फ पानी में उगाते हैं तो उसको हम hydroponic method कहते हैं अब दोस्तों आपको जितने भी प्याज को बोना है तो उतने आप प्याज पुराने ले लीचे एक साइच के और लेने के बाद में सभी प्याज के उपर का हिस्सा थोड़ा सा कट कर दीचे कट कर देने से वहां से नई पत्यों को निकलने में काफी आसानी रहेगी और अगर कट नहीं करेंगे तो भी पत्या निकलेंगी लेकिन वो थोड़ा ज्यादा टाइम ले लेंगी अब इन कटे हुए प्याज को रखने के लिए आपको एक ऐसी टोकरी की जरुरत पड़ेगी जिसमें की नीचे की तरफ छोटे छोटे छेद हो जिससे की जब प्याज की जड़ें बढ़ें और पानी में टच करें तो उन छेद से बाहर निकल सकें इसके बाद आपके पास जितने भी प्याज है और जो भी आपने टोकरी ली है उस टोकरी में अच्छी तरीके से सभी प्याज को सेट कर दें ध्यान रखना है कि टोकरी में जब प्याज सेट करें तो जो कटा वाला भाग है वो उपर की तरफ रखें और जड़ वाला भाग नीचे की तरफ रखें. अब इस टोकरी को रखने के लिए आप किसी ऐसे बरतन का सेलेक्शन करें जिसमें कि ए टोकरी फिट हो जाए और जब आप नीचे बरतन में पानी डालें तो टोकरी के सरफिस पे पानी टरच होता रहें पानी उपर नहीं आना चाहिए नहीं तो प्याज जो है वो सर्ड जाएंगे अब यो bbeतन को ऊठा कर पूरी धूप में रख दें अगर सर्दी के मौसम में प्याज को उगा रहें और अगर गर्मी के मौसम में हरा प्याज उगा रहे हैं तो उसको फिर छाओं में ही रखें इस तरीके से आप देखेंगे कि चार से पांच दिन के बाद कटे वाले भाग से हरी हरी पत्या निकलनी छोटी छोटी सुरू हो गई हैं और नीचे जो सूखी वाली जड़ हैं वो अब सफेद होकर पानी में टच कर करने लगी हैं अगले 15 दिन बाद आप देखेंगे कि आपने जो प्याज को लगाया था अब वो हार्वेस्ट करने के लिए कुछ इस तरीके से तयार हो गया है अब आप उसको हार्वेस्ट कर लीचे तो इस तरीके से घर में रखे हुए खराब छोटे जो प्याज अंकुर हो रहे हैं उससे आप हरा प्याज उगा सकते हैं और तीन से चार बार उसको हार्वेस्ट करके सबजी या फिर अन चीजों में इस्तेमाल कर सकते हैं